Welcome back guys, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, यदि आपके भी मन में एक सवाल उठ रहा है कि परमानेंट स्लाइड किस तरीके से बनाया जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है। यदि आपके मन में बार बार ये ऐसा प्रश्न कोई उठ रहा है कि स्लाइड कैसे प्रिपेयर की जाती है, परमानेंट स्लाइड आप किस तरीके से बनाएंगे कि उसे आप हमेशा के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और उसे जब चाहें तब आप उसे आसानी से किसी को दिखा सकते हैं या खुद भी देख सकते हैं। सो गाइज, परमानेंट स्लाइड बनाने का तरीका आपको यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। यदि आप सीखना चाहते हैं परमानेंट स्लाइड कैसे बनाई जाती है तो आप वीडियो में बने रहिएगा और जो चीज़ें मैं आपको कह रहा हूँ वो आप अपने सामने सबसे पहले ला करके रख लीजिए। यानी ये सारी चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ेगी स्लाइड बनाते समय। क्या-क्या है वो आप देख लीजिए। फास्ट ग्रीन, आप अपने पास फास्ट ग्रीन रख लीजिए, ब्लेड रख लीजिए और मटेरियल रख लीजिए, यानी जिसका आपको परमानेंट स्लाइड बनाना है। जैसे आपको किसी प्लांट के स्टेम का टीएस कट करना है, जैसे प्लांट का टीएस कट करता हुआ यहाँ पे दिख रहा है आपको, तो यानी आपको उस प्लांट का स्टेम का पार्ट रखना होगा। यदि आपका लीफ का परमानेंट स्लाइड बनाना चाहते हैं तो आप जिस भी लीफ का, जिस भी प्लांट की लीफ का सेक्शन कट करना चाहते हैं और उसकी परमानेंट स्लाइड बनाना चाहते हैं तो उसको आप रख लीजिए अपने पास। जैसे मैंगो का अगर यदि आप बनाना चाहते हैं तो मैंगो की लीफ आप अपने पास रख लीजिए, यानी मैंगीफेरा इंडिका की, ठीक है। यदि आप कनेर की लीफ की परमानेंट स्लाइड बनाना चाहते हैं तो कनेर का लीफ आपके पास होना जरूरी है, ठीक। डीपीएक्स सबसे इम्पॉर्टेंट है, डीपीएक्स का होना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि लास्ट में आप परमानेंट स्लाइड को जो बनेगी उसकी कवर स्लिप के साथ उसको अगर बनाना है, चिपकाना है हमेशा के लिए परमानेंटली, तो आपके पास डीपीएक्स होना ज़रूरी है। या फिर आपको कनाडा बाल्सम है तो वो आप अपने पास रख लीजिए। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट है एल्कोहल, एल्कोहल आपके पास होना ज़रूरी है। जाइलिन, जाइलिन का होना ज़रूरी है, ठीक। और उसके बाद जिस पर आप जो स्लाइड जो आपको चाहिए वो स्लाइड इस तरीके से आपके लैब में मौजूद होगी, वो आप अपने पास स्लाइड रख लीजिए। प्लस साथ ही साथ आपके पास क्या कवर स्लिप छोटी-छोटी होनी चाहिए कांच की, इस तरीके से। सो गाइज, आपके पास ये सारी चीज़ें आपके पास होना ज़रूरी है, तभी आप परमानेंट स्लाइड तैयार कर सकते हैं। तो आइए अब आपको इस वीडियो में मैं एक एक स्टेप बताऊंगा कि आपको सबसे पहले क्या करना है, देन उसके बाद क्या करना है, देन उसके बाद आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप बताता जाऊंगा। बस आप वैसे ही करते जाइएगा और फाइनली लास्ट में आप एक स्लाइड तैयार कर पाएंगे, वो भी परमानेंट स्लाइड। और आसानी के लिए, आसानी के साथ आप हमेशा उसको देख सकते हैं या फिर अपने छात्रों को दिखा सकते हैं, ठीक है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहले पॉइंट में सेफ्रानिन फास्ट ग्रीन कॉम्बिनेशन, सब शुरुआत यहाँ से हम करेंगे। अब आपके पास सबसे पहले स्टार्टिंग में सिलेक्ट ए थिन सेक्शन, सबसे पहले क्या काम करना है कि कुछ इस माध्यम से जिसका भी आपको सेक्शन कट करना है या स्लाइड तैयार करना है तो उसका एक पतला सा सेक्शन आपको काट लेना है। टीएस कट करेंगे आप इस टाइम का, सो पतला सेक्शन आप पतले से पतला जितना हो सके आप उस सेक्शन को कट, कट कर लीजिए। देन उसके बाद आपको क्या करना है guys, stain with aqueous safranin. अब आपके पास लैब में इस तरीके से सेफ्रानिन होगी, रेड कलर के इसके कलर होता है, वो आपके पास होगी, ठीक है। तो उस सेफ्रानिन से लगभग तीन से चार मिनट तक आप उसको उसी में रखेंगे, डुबो के रखेंगे। वॉच ग्लास आपके लैब में होगी, वॉच ग्लास या पेट्री डिश में इस मटेरियल को कट करने के बाद उसमें डाल दीजिए और उसके बाद सेफ्रानिन से कलर कर दीजिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, तीन मिनट या चार मिनट के बाद क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में वॉश थ्रोली विद वाटर। अब आपको उसे वाटर के साथ धुलना है। कौन सा वाटर, डिस्टिल वाटर आपके पास होगा, आप डिस्टिल वाटर से इसको वॉश कर दीजिए, धुल दीजिए तीन मिनट के बाद। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में आपको देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी भी क्लास का छात्र हो बस उसे अगर परमानेंट स्लाइड तैयार करना है नॉर्मली तो वो इस वीडियो को अच्छे से देखे। और इसके साथ साथ ये आपको वास्तव में लग रहा है कि ये आपके यूजफुल ये हमारा वीडियो है तो बिल्कुल घबराइएगा मत, पूरा वॉच कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसके बाद भी ऐसे वीडियो आते ही रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या करना है गाइस, डिहाइड्रेट विद 15% अल्कोहल। अब इसको कैसे करना है, ये आपके सामने जो अल्कोहल रखा हुआ है ये 100% रखा है। कितने परसेंट का, 100% अल्कोहल, यानी एक भी परसेंट इसमें वाटर इंक्लूडेड नहीं है। अब आपको क्या करना है, 15% अल्कोहल कैसे बनाना है अब इसको जान लीजिए। देखिए 15% अल्कोहल कैसे बनाना है, मतलब कुछ ऐसा आपको बीकर ले लीजिए छोटा सा और उसमें वाटर की मात्रा आप इतना रखेंगे कि लगभग 85% क्या होना चाहिए, उसमें वाटर होना चाहिए और 15% आप इस उसमें क्या रखेंगे, एल्कोहल डाल देंगे। तो वो जो मटेरियल तैयार हुआ है ना, वो जो लिक्विड घोल तैयार हुआ है तो वो 15% अल्कोहल का है, यानी जिसमें 15% अल्कोहल मिला हुआ हो वो 15% डिहाइड्रेट अल्कोहल कहलाता है, ठीक है गाइस। तो अब उसमें आप किसको डाल देंगे, ये जो आपने थिन मटेरियल यहाँ निकाला था, वॉश किया था वाटर से, आप उसे इस 15% अल्कोहल में डाल दीजिए। देन उसके बाद उसके बाद कुछ मिनट के बाद आपको 30% अल्कोहल, ठीक उसी तरह से 30% अल्कोहल भी बनाना होगा, ठीक है, और उसमें डाल देना है। देन उसके बाद आपको 50% अल्कोहल में डालना है, उसके बाद 30% अल्कोहल में, ऐसे कंटिन्यू आपको ये प्रोसेस करते जाना है। मतलब कुछ मिनट के लिए, 3 से 4 मिनट के लिए आपको 30 में, 3 से 4 मिनट के लिए 50 में। अब 50% अल्कोहल क्या है, जैसे 10 ग्राम आप क्या लेते हैं, एब्सोल्यूट अल्कोहल लेते हैं, ठीक, तो 10 ग्राम आपके उसमें वाटर भी होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या होगा, 50% अल्कोहल आपका तैयार हो गया, ठीक। अब उसके बाद 30% का, समझ रहे, तो इसी तरीके से आप 30% भी बना लीजिए। उसके बाद 90% यानी 10% उसमें वाटर हो तो 90% अल्कोहल हो, समझ लीजिए इसको। उसमें आपको जो आपने थिन मटेरियल काटा था ना, उसमें आप थर्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट में डाल देंगे, समझ गए। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है इसको समझिए। विद फास्ट ग्रीन, अब ये जो फास्ट ग्रीन आपके साथ होगी, आपके पास होगी, अब देखिए उसमें, उसमें क्या करना है, प्रिपेयर्ड इन 90% अल्कोहल, जिसमें 90% क्या होगा, अल्कोहल होगा, और 10% ही उसमें क्या होना चाहिए, फास्ट ग्रीन होना चाहिए। अब उसमें आप मटेरियल को डाल देंगे। अब क्या करना है, उसमें डीस्टेन विद 90% अल्कोहल। अब उसके बाद जो 90% का आपने अल्कोहल बनाया था उसके साथ उसको वॉश कर देना है, समझ रहे हैं, यानी इस पार्ट को निकाल के, यानी 90% अल्कोहल विद फास्ट ग्रीन जो था उसमें से मटेरियल को निकालना है। अब डीस्टेन विद 90% अल्कोहल के साथ आपको वॉश करना है। और उसके बाद सबसे लास्ट में क्या करना है, एब्सोल्यूट अल्कोहल यानी 100% अल्कोहल में आपको ट्रांसफ़र कर देना है मटेरियल को। क्या करना है, 100% अल्कोहल के साथ ट्रांसफ़र कर देना है। उसके बाद डी एल्कोहलाइज विद 25% जाइलॉल। अब जाइलिन का इस्तेमाल करना है, क्या करना है, जाइलिन का इस्तेमाल करना है, जिसमें 25% जाइलिन होगा उस जाइलिन के साथ आपको उसको वॉश कर देना है। उसके बाद 50% जाइलिन एंड 90% जाइलिन के साथ वॉश कर देना है। ये कंटिन्यू प्रोसेस चलती रहेगी। उसके बाद 90% हो गया, अब प्योर जाइलॉल के साथ कर देना है। क्या करना है, प्योर जाइलॉल के साथ। अब इतनी प्रोसेस हो जाएगी ना, तो अब आपके सामने एक कांच की स्लाइड होगी, उस स्लाइड को ले लीजिए और छोटी सी इस तरीके से कवर स्लिप होगी कांच की, उसको ले लीजिए। अब क्या करना है, इस स्लाइड पर आपको क्या रखना है, जो आपने थिन, जो अब तक मटेरियल को आप एल्कोहली कर रहे थे, वॉशिंग कर रहे थे, उसको आप इस स्लाइड पर रख दीजिए। ब्रुश के माध्यम से या फिर फोरसेप होगा, फोरसेप के माध्यम से आप यहाँ पर रख दीजिए। और उसके बाद इसमें डाल दीजिए डीपीएक्स, या फिर डीपीएक्स नहीं है तो कनाडा बाल्सम होगा, आप उसे डाल दीजिए।
ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, इस कवर स्लिप को, छोटी सी जो कांच की कवर स्लिप होगी उसको ढक दीजिए। फाइनली परमानेंट स्लाइड आपकी प्रिपेयर हो जाएगी। तो दोस्तों इतना प्रोसेस करना पड़ता है एक परमानेंट स्लाइड बनाने के लिए, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से परमानेंट स्लाइड आप आसानी से बना सकते हैं। गाइस उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के लिए ये बहुत ही कारगर और बहुत ही यूजफुल वीडियो रहा होगा। यदि ऐसा आपको लगता है कि आपके काम का था तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और लोगों के पास इसे शेयर कर दीजिए, सबकी ज़रूरतें पूरी हो जाए। बहुत लोगों को ये सारी चीज़ें नहीं पता होती है, बहुत सारे ऐसे टीचर भी हैं जिनको इसकी जानकारी नहीं होती है, इसलिए इस वीडियो को वो भी देख सकें और आसानी से इसे जान सकें और बच्चों को प्रैक्टिकल करा सकें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। यहीं पर अगली जो वीडियो होगी वो आपके सामने जल्दी आ जाएगी। नॉर्मल स्लाइड कैसे बनाई जाती है, उसके प्रिपरेशन कैसे की जाती है, उसका भी वीडियो मैं आपको जल्दी बना करके आपके सामने प्रोवाइड करा दूंगा। और वैसे भी fungi की प्रैक्टिकल कैसे किया जाता है, कुछ ऐसे प्रैक्टिकल हमने अपलोड कर दिए हैं वीडियो पहले से ही यूट्यूब में, तो आपको वीडियो वाले फाइल में आप जाएंगे तो आपको सारा वीडियो मिल जाएगा। ओके, धन्यवाद दोस्तों।